Sales force recruitment and selection में पॉइंट्स देखो, रिक्रूटमेंट एंड सिलेक्शन इश्यूज क्या है वो स्टडी करेंगे, रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है। फिर अगर हम रिक्रूट कर रहे हैं तो पहले हमको जॉब एनालाइज करना पड़ेगा, उसके बेस पे हमको जॉब डिस्क्रिप्शन को प्रिपेयर करना पड़ेगा, तभी उसके बेस पे तो हम एडवर्टाइजमेंट देंगे और रिक्रूट कर पाएँगे एप्लीकेंट्स को। सिलेक्शन प्रोसीजर्स क्या होते हैं कंपनी के वो स्टडी करेंगे। एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज क्या है वो स्टडी करेंगे। फिर क्या दिया है इसमें देखो लास्ट वाला, recruitment in select requirements in selecting sales people, तो क्या क्या रिक्वायरमेंट्स हैं वो भी देखेंगे। फिर आगे देखो तो अपन इन पैरामीटर्स पे करेंगे। तो देखो सबसे पहले क्या होता है, ये देखो रिक्रूटमेंट और सिलेक्शन के टाइम पे क्या क्या इश्यूज होते हैं। Establish policy concerning responsibility for recruitment and selection, तो क्या किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी, रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी और किस टाइप का procedure. First point, who will participate in the process, मतलब जॉब रिक्वायरमेंट्स, हम उनका जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है वो क्या होगा वो सब डिसाइड होगा। हु विल पार्टिसिपेट मतलब कौन अप्लाई कर सकता है उसमें। नेक्स्ट देखो, who has authority to make hiring decisions, plus company की तरफ से कौन रहेगा हायर करने के लिए। नेक्स्ट देखो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, एनालाइज द जॉब, तो कंपनी की रिस्पॉन्सिबिलिटी है या फिर सेल्स फोर्स मैनेजमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि जब वो रिक्रूटमेंट और सिलेक्शन प्रोसेस करवा रहा है तो उसको जॉब एनालाइज करवाना पड़ेगा। जॉब एनालाइज मींस किस तरीके का जॉब चाहिए, क्या रिक्वायरमेंट्स होगी और सिलेक्शन क्राइटेरिया क्या होगा। तो उसके लिए कंपनी करेगी एक जॉब एनालाइज कि किस टाइम का हमको जॉब चाहिए और कैसा पर्सन रिक्वायर्ड है, प्लस जॉब डिस्क्रिप्शन लिखेगी और फिर एक स्टेटमेंट रेडी करेगी जॉब क्वालिफिकेशन का। जॉब क्वालिफिकेशन मींस आपका क्या एजुकेशनल या एकेडमिक क्वालिफिकेशन है, अगर एक्सपीरियंस चाहिए तो एक्सपीरियंस लिखेगी, फ्रेशर्स रिक्वायर्ड है तो फ्रेशर्स लिखेगी। फिर देखो फिर क्या करेगी, find and attract a pool of applicants, internal external. Internal में क्या करेगी, कंपनी के अंदर से ही देखेगी या कोई ऐसा पर्सन है जिसको लग रहा है कि अब इसको प्रमोट करना चाहिए, इसको एक्सपीरियंस भी हो गया तो उसको उस पोजीशन के लिए प्रमोट करेगी, या कंपनी के दूसरे ब्रांच से उसको ट्रांसफर करवा देगी अपने ब्रांच पे। तो ये हो जाएगा इंटरनल, मतलब कंपनी में से ही ढूंढना। नेक्स्ट देखो एक्सटर्नल सोर्सेज लिखा है, तो एक्सटर्नल सोर्स में क्या हो जाएगा? न्यूज़पेपर में जो अपन एडवर्टाइजमेंट देते हैं सोशल मीडिया पे देते हैं, फिर क्या करते हैं कंपनी के साइट्स पे डालते हैं तो वो सब बाहर से लेके आना। कैंपस प्लेसमेंट करना कॉलेजेस में जाकर के, या फिर एक एचआर को हायर करना जो कंपनी के लिए करे तो वो सब किसमें आ जाएगा? एक्सटर्नल सोर्सेज में। फिर क्या लिखा है? डेवलप करेंगे और apply selection procedure to evaluate applicants. अब एप्लीकेशंस आएँगे, इंटरव्यूज़ होंगे, तो ये सब किसमें हो जाएगा? इसमें एक्सटर्नल सोर्सेज में आए या किसमें भी आए तो फिर ये करना पड़ेगा कंपनी को। नेक्स्ट देखो, फॉर्मल टेस्ट होंगे, रेफरेंस चेक्स होते हैं। अगर कंपनी को सिलेक्शन करने हैं, इंटरव्यूज़ कंडक्ट करने हैं, तो क्या करेगी? फॉर्मल टेस्ट, फिर रेफरेंस लेगी। किसी को डाउट है यहाँ पे? कहीं पे भी कोई डाउट है किसी को भी?
मैम इंटरनल सोर्स में क्या बताया आप?
इंटरनल सोर्सेज बेटा जैसे कंपनी अंदर से ही, जैसे अगर कोई क्लरिकल लेवल पे है तो उसको प्रमोशन करवा देना हायर पोस्ट के लिए, क्योंकि वहाँ रहते रहते एक्सपीरियंस तो हो जाता है ना लोगों को काम करते हैं। या फिर कंपनी के दूसरे ब्रांच में एक ऐसा पर्सन है जो एकदम best fit for the position है, तो उसका वहाँ से ट्रांसफ़र करवा दिया। तो it means company में या तो प्रमोशन दे दो या फिर ट्रांसफ़र कर दो। इंटरनल सोर्स मीन्स कंपनी खुद अंदर से ही लोगों को लेगी। एक्सटर्नल सोर्स में क्या हो जाएगा? बाहर से मंगवाएगी। क्लियर हुआ?
यस मैम.
नेक्स्ट देखो, किसी को डाउट है और? ये देखो, अब रिस्पॉन्सिबिलिटीज किसकी होंगी for recruiting and selecting sales people? तो सेल्स एंड मार्केटिंग जो सुपरवाइजर्स हैं कंपनी के वो, और जो मैनेजर्स हैं वो, क्यों? इनको पता होगा कि किस टाइप का बंदा चाहिए, तो इनके रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो सेल्स या मार्केटिंग सुपरवाइजर्स या मैनेजर्स को करें। नेक्स्ट है देखो पर्सनल डिपार्टमेंट, जो स्टाफिंग का काम करता है, ऑब्वियस है उसको तो इंटरव्यूज कंडक्ट करने पड़ेंगे, एचआर आ जाएगा इसके अंदर। हायर एग्जीक्यूटिव्स में टॉप मैनेजमेंट, जैसे सीईओ है, एमडी है कंपनीज़ के वो, या outside assistance from recruiting firms. कभी कभी क्या होता है, कंपनीज़ कॉन्ट्रैक्ट दे देती है एचआर को, एचआर कंपनीज़ को कि ये हमारा रिक्वायरमेंट है, आप इंटरव्यू कंडक्ट करो और हमारे कंपनी में भेजो, तो वो हो जाएगा आउटसाइड असिस्टेंस। क्लियर है? डाउट है कोई? बताओ जल्दी से बताओ।
मैम फर्स्ट वाले में क्या एग्जांपल दिए थे सेल्स एंड मार्केटिंग supervisor का?
ये एग्जाम्पल नहीं है बेटा, ये यही है, ये एग्जाम्पल नहीं, ये सुपरवाइजर्स। अच्छा मैंने जो एग्जाम्पल यूज किया था वो बोल रही हूँ।
हाँ मैम।
ये देखो इसमें क्या हो जाएगा, जो मार्केटिंग सुपरवाइजर्स होते हैं, सपोज जैसे कंपनी का एक डिपार्टमेंट है मार्केटिंग डिपार्टमेंट, उसके जो हेड्स हैं वो लोग, उनको पता है ना कि हमको किस टाइप का बंदा अभी एक चाहिए इस मार्केट में टैकल करने के लिए, एक्सपीरियंस चाहिए या फ्रेशर चाहिए या थोड़ा सा एक्टिव चाहिए या थोड़ा सा आ, क्या चाहिए, आ, एक वर्ड यूज होता है कनिंग, कनिंग समझते हो? शैतान, शैतान तो नेगेटिव हो जाएगा, कनिंग मतलब टेढ़ा, डेढ़ शाना, cunning, C U double N I N G बोलते हैं उसको।
नो मैम। hmm,
तो वो उनको पता होता है ना कि किस टाइप का बंदा चाहिए, क्योंकि जो फील्ड में उतरते हैं ना सेलिंग के लिए तो वो क्राइटेरिया ही अलग हो जाता है, तो उनको ज्यादा पता होता है कि किस टाइप का पर्सन चाहिए, है ना। तो ये उनके ऊपर रहता है सुपरवाइजर्स। और कुछ पूछना है और पूछो जल्दी। आयुष, चंद्र प्रकाश, नेक्स्ट देखो ये job analyse and determination of selection, इसमें देखो क्या आ रहा है क्राइटेरिया देखो, following are the activities in selections and recruitment. तो देखो कंपनी ये सब एक्टिविटीज करवाती है। Analyse regarding activities, task and environment influence in the job to be filled. पहले क्या करेगी कंपनी, देखो एनालाइज करेगी किस तरीके के एनवायरनमेंट के लिए किस तरीके का पर्सन चाहिए। तो जॉब डिस्क्रिप्शन में क्या करेगी, नेचर ऑफ प्रोडक्ट और सर्विस टू बी सोल्ड, तो उसमें क्लियर कट मेंशन करेगी सिलेक्शन प्रोसीजर्स में कि किस टाइप का नेचर है या प्रोडक्ट है, हम इस प्रोडक्ट के लिए कंपनी को ये प्रोडक्ट को सेल करने के लिए या परचेस के लिए या फिर क्वालिटी के लिए या फिर इस डिपार्टमेंट के लिए हमको ये वाला काम करवाना है और इस टाइप के लिए ये जॉब है। तो ये उसमें क्लियर कट मेंशन होता है। प्लस सेकेंड लिखो, types of customers to be called on along with the company policies, किस टाइप के कस्टमर्स है ना to be called on. Next देखो क्या टास्क एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज रहेगा आपका, साथ साथ में रिसर्च करना है या इंफॉर्मेशन वर्क करना है, या फिर आपका कंपनी के साथ किस टाइप का रिलेशन रहेगा। रिलेशन में बहुत सारी चीजें आ जाती है, पार्ट टाइम जॉब है या फुल टाइम जॉब है, या फिर आप कंपनी के किस पोस्ट पे रह के काम करेंगे, तो वो सब रिलेशन। डिमांड ऑफ जॉब क्या है, फिजिकली क्या है, मेंटली क्या है। फिजिकली में क्या होता है, कभी-कभी घूम घूम के काम करना पड़ता है, ट्वेंटी फोर आवर्स देना पड़ता है। मेंटली में क्या रहता है, मेंटल प्रेशर जॉब रहता है, मतलब सिटिंग जॉब है, एक जगह पे बैठ के आपको तुरंत तुरंत वर्क करना है। एनवायरमेंट कैसा है वहां का, पॉलिटिक्स तो नहीं होती है, कंपनी का एनवायरमेंट, सराउंडिंग्स, वहां के लोग कैसे हैं, फिर जॉब क्वालिफिकेशंस बताना, फिर डिसाइड करना। तो मेथड्स कुछ भी हो सकते हैं, या तो इंटरव्यू हो सकता है, या जीडी हो सकता है, या सिचुएशनल टेस्ट हो सकता है। तो ये सब एक एक्टिविटीज को फॉलो किया जाता है सिलेक्शन एंड रिक्रूटमेंट प्रोसेस में। क्लियर है?
Yes ma'am.
आगे देखो। देखो following characteristics are common in failed professionals अगर कोई चीज फेलियर दिखा रहा है तो क्यों? एम्प्लॉयज की तरफ से इंस्टेबिलिटी ऑफ रेसिडेंस अब जिनका सिलेक्शन हो रहा है ना, वो अपने काम में क्यों फेल होते हैं? रहने की उनको ना अच्छे से वो नहीं रहते। Facilities failure of business within last two years या फिर नेक्स्ट देखो उसमें क्या लिखा है? Unexplained gaps in the person's employment record अगर कोई इंसान को जॉब छोड़ने की आदत सी हो गई है स्विच करते जा रहे हैं एडजस्ट नहीं हो रहा है, या फिर उनके डाइवोर्स और मैरिटल मैरिटल प्रॉब्लम्स ये तो पर्सनल प्रॉब्लम्स में आ जाएगा, या excessive personal debtness examples bills not paid in last two years अगर वो ऑलरेडी पॉवर्टी में था, वो जॉब में आ रहा है तो स्टार्टिंग के दो तीन महीने कोप अप करने में टाइम लगता है। नेक्स्ट देखो, ये इंटरनल सोर्सेज पूछा था ना प्रियंका ने, देखो, और ये एक्सटर्नल सोर्सेज देखो। इंटरनल सोर्सेज में क्या है? कंपनी के employees have established performance record कोई कंपनी में काम कर रहा है और उसका रिकॉर्ड बहुत अच्छा है तो उसी में से कंपनी में से लिया। या फिर रिक्रूट फ्रॉम इनसाइड अगर कंपनी से ही अगर हम रिक्रूट कर रहे हैं तो उनको ट्रेनिंग वगैरह ऑलरेडी बहुत कम देना पड़ेगा प्लस वो कंपनी से ऑलरेडी फैमिलियर होते हैं प्रोडक्ट्स क्या चल रहा है तो उनके साथ डील करने में इशू नहीं जाएगा। रिक्रूटमेंट फ्रॉम इनसाइड कंपनी को बूस्ट करता है मॉरल क्यों? क्योंकि अगर रिक्रूटमेंट हुआ कंपनी के इंटरनल सोर्सेस से ही तो दूसरे जो पर्सन हैं जो कंपनी में काम करते हैं, उनको लगेगा ना कि यस कंपनी हमारे प्रमोशन के लिए कुछ सोच रही है तो वो लोग अपॉर्चुनिटीज से अवेयर रहेंगे तो वो भी एडवांस होने का ट्राई करेंगे। एक्सटर्नल सोर्सेज में देखो referral of people from other firms ये मैंने बताया था दूसरे फर्म्स से रेफर करना एडवर्टीजमेंट्स देना या एम्प्लॉयमेंट एजेंसीज को देना। Educational institution means college campus वगैरह। इंटरनेट मीन्स सोशल मीडिया पे पोस्ट करना। क्लियर है? इंटरनल और एक्सटर्नल आयुष, कोई डाउट है बेटा? चंद्र प्रकाश कोई डाउट है?
चलो नेक्स्ट देखो। ये देखो, एक एग्जाम्पल देखो। ये इस तरीके का ना कंपनी के पास चेक बॉक्स होता है, जब वो जॉब्स वगैरह के लिए करते हैं तो इस बेसिस पे ना वो लोगों को ओवरऑल रैंक करते हैं। देखो, उसका नाम लिखते हैं, जो इंटरव्यूअर रहते हैं ना, जो इंटरव्यू लेते हैं, ये उनके पास रहता है। जिसका भी इंटरव्यू लिया, सपोज़ चार लोगों का दिया है, उनका टाइमिंग लिखा, ये देखो चार पाँच बॉक्स बने, एक ही में सबका। तो जनरल अपीयरेंस पे मार्क्स देते हैं, उनका नीटनेस क्या है, ड्रेस, उनका इमेज, फिर इम्प्रेशन उन्होंने कैसे बनाया, उनका पर्सनालिटी कैसे दिखी, पॉजिटिव एटीट्यूड दिखा। तो देखो ये पैरामीटर्स होते हैं। फिर अगर उनको कोई टास्क दिया तो उस पर कैसे परफॉर्म किया इन्होंने, ये उस पर मार्क्स देंगे उनको। फिर देखो ये मैच्योरिटी लेवल क्या है, तो ये सब पे मार्क्स देते हैं। और मार्क्स देखो यहाँ पे दिया है रेटिंग का, है ना, ये देखो तो ऐसा। और फिर उनके बारे में कुछ कमेंट्स, फिर ओवरऑल स्कोर निकालते हैं लास्ट में। और फिर आ, अगर लगता है उनको जिसका हाईएस्ट होगा then फिर उसको वो अपॉइंट कर सकते हैं। ये देखो अगर नीटनेस ड्रेस अच्छी है किसी की, अगर अच्छी लगी बहुत अच्छी तो फाइव, किसी की एवरेज लगी तो उसको तीन मार्क्स देंगे। तो ये बेसिस है क्राइटेरिया का। अगर मैनर्स अच्छे थे, सपोज उसने पूछ के, जैसे बोलते हैं ना कि टेबल पे बैठी है, तो अगर उसने बोला कि सर मे आई सिट, तो अगर ऐसे पूछता है मैनरिज्म तो उसको फोर दिया या फाइव दिया। और कि किसी को परमिशन ही नहीं दी गई बैठने की और वो खुद ही आके बैठ गया, तो उसको किस पे जज करेंगे, वन पे। तो देखो ऐसे रेटिंग्स दी जाती है, फिर लास्ट में टोटल करेंगे, फिर उसके बाद पे आया समझ में आया कैसे होता है इंटरव्यू प्रोसेस, सिलेक्शन प्रोसेस। देखो बताओ कोई डाउट है? अरे बोलो, कहाँ गए तुम लोग? नेटवर्क इशू है।
No ma'am.
देखो नेक्स्ट देखो, म्यूट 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 कर लो, म्यूट कर लो।
देखो सिलेक्शन टूल्स कैसे एप्लीकेशंस मंगवाती है ब्लैंक्स पर्सनल इंटरव्यूज़ कंडक्ट करेगी स्ट्रक्चर्ड भी हो सकते हैं अनस्ट्रक्चर्ड फ़िज़िकल एग्जामिनेशन हेल्थ वगैरह देखेगी। अगर उस पोस्ट के लिए रिक्वायरमेंट है तो नहीं है तो नहीं। ज़रूरी नहीं है कि ये सारा प्रोसीजर फॉलो कंपनी के अकॉर्डिंग जो सूट करेगा, वो लोग उसको उसको फॉलो कर सकते हैं और बाकी वो स्किप कर सकते हैं। जैसे इसमें देखो साइकोलॉजिकल टेस्ट में इंटेलिजेंस देखते हैं। इंटेलिजेंस मींस जीके के क्वेश्चंस पूछ लिया सिचुएशंस दे दी उसको डील करने के लिए। एप्टीट्यूड मींस रीजनिंग वगैरह के क्वेश्चंस दे दिया। पर्सनैलिटी टेस्ट हो गई, जो भी। तो ये होते हैं सिलेक्शन प्रोसीजर्स के टूल्स एंड प्रोसीजर्स फिर देखो, फिर रिक्वायरमेंट फॉर टेस्ट इंटरव्यूज़ के लिए ये सेंसिटिव क्वेश्चंस होते हैं, जिस पे ध्यान नहीं देना चाहिए। जैसे नेशनैलिटीज हो गई रिलीजन हो गया, यहाँ पे जेंडर और मैरिटल स्टेटस है मेल है फीमेल है एज क्या है उनका फ़िज़िकल कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है डिसेबिलिटीज तो नहीं है, उनका हाइट और वेट या उनका बैंक करप्ट हो चुका है, या कोई अरेस्ट या कन्विक्शंस तो नहीं उनकी तो ये सारे इश्यूज़ पे भी ध्यान देना पड़ता है कंपनी को कि कंपनी के ग्रोथ पे कोई इशू नहीं आए। क्लियर है पॉइंट्स किसी पॉइंट में डाउट है तो पूछो।
मैम क्लियर है।
क्लियर है? ओके।